So hey guys this is Sachin, welcome back to your channel. इस वीडियो में बात करने वाले हैं हमारे MOCK TEST PAPER के सॉल्यूशंस के बारे में। आज आप सभी की MOCK TEST PAPER समाप्त हो चुके हैं। Full time diploma course pharmacy और हमारे कॉस्मेटोलॉजी एंड हेल्थ वाला जितने भी बच्चे थे उन सभी का MOCK TEST PAPER समाप्त हो चुका है। एंड यहाँ पे उनके यार MOCK TEST PAPER के क्वेश्चंस आ चुके हैं। इस वाले पीडीएफ में डिस्कस करने वाले, इस वीडियो में ही हम डिस्कस करने वाले हैं कि कैसा हमारा पेपर गया MOCK TEST PAPER का, ठीक है। एंड यार कल आप सभी का लेटर एंट्री वालों के लिए और प्लस में हमारा यूजी प्रोग्राम का जो डिजिटल मीडिया एंड डिजाइन वाला जो कोर्स है उसके लिए एंड प्लस में जितने भी हमारे डिजाइन कोर्सेज के डिप्लोमा वाले जितने भी कोर्सेज है उन सभी का एग्जामिनेशन होने वाला है, राइट। तो उन सभी के लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होगी क्योंकि इस वीडियो में MOCK TEST PAPER के सारे क्वेश्चंस आपको पता चल जाएंगे कि किस प्रकार के क्वेश्चंस आए थे, ठीक है। So let's get started without any time waste के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं जिससे कि आपकी सारी इन्फॉर्मेशन, सारे क्वेश्चंस आपको सारे समझ में आ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे यार ये वीडियो मैं बता दूं, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये लिंक आपको प्रोवाइड मैं कर दूंगा ड्राइव की, यहाँ से आप डाउनलोड करके देख लेना, ठीक है। तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन आ जाता है यार, देखो फर्स्ट क्वेश्चन आप सभी का कुछ इस प्रकार का आया था। इसमें देखो सारी चीजें इंक्लूड है आपका, इसमें साइंस में इंक्लूड है आपका, इसमें जो लॉजिकल रीजनिंग है वो भी इंक्लूड है, कम्युनिकेशन स्किल्स सारे जितने भी मतलब जिस प्रकार के क्वेश्चन आए थे ना वो सारे इंक्लूड है इसमें, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है which of the following alcohol would be the most suitable of the water, ठीक है। आपका वाटर के लिए सबसे मोस्ट अल्कोहल किस कौन सा सुटेबल है, ठीक है। तो आपका जो आंसर होने वाला था इसमें वो आंसर होने वाला था मेथनॉल, ठीक है। मेथनॉल जो आता आपका होता है ना सॉल्युबल, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है आपका अल्कोहल के लिए, ठीक है। मतलब जो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन जो भी हो, ठीक है। एंड यार सेकंड जो क्वेश्चन आ जाता है वो है strength of the acid depend on, जो स्ट्रेंथ है एसिड की जो स्ट्रेंथ है वो किस पे डिपेंड होती है, वो डिपेंड होती है आपको इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पे, ठीक है। जो आपकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है उस पे आपकी जो है एसिड की स्ट्रेंथ डिपेंड होती है, ठीक है। ये था आपका सेकंड क्वेश्चन का आंसर। और थर्ड क्वेश्चन के आंसर की तरफ बढ़े तो आपका जो थर्ड क्वेश्चन है बफर सॉल्यूशन किस प्रकार से बनता है। बफर सॉल्यूशन काफी बच्चों ने ये वाला लगा दिया होगा, बट इसका जो है बफर सॉल्यूशन का आंसर जो होता है ये वाला है, डी ऑप्शन आना था, ठीक है। Tends to maintain a relativity relatively constant pH, ठीक है। जब uh, आपका पीएच कांस्टेंट हो जाता है तभी के कारण के बफर सॉल्यूशन बनता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका जो ये वाला ऑप्शन है, ये सेकंड ऑप्शन है, बी ऑप्शन नहीं, आपका जो ऑप्शन आने वाला था ये आने वाला था ऑप्शन डी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी का यहाँ पे है, फोर्थ क्वेश्चन है। फोर्थ क्वेश्चन आप सभी का कुछ इस प्रकार का आता है, a cell which depend defines against the body cell in which the viruses are reproducing is. आपका आना था ये साइटोटॉक्सिक टी सेल्स, ठीक है। ये कुछ अलग से था, एनसीईआरटी से हटके था, तो ये कुछ आंसर आने वाला था इसका। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो नेक्स्ट क्वेश्चन यार कुछ इस प्रकार से था आपका, ये antibodies can be use, antibodies किसके लिए यूज किया जाता है, यहाँ पे इस चीज़ के लिए सभी के लिए यूज करना था। यहाँ पे काफी बच्चों ने इस चीज़ पे क्लिक कर दिया होगा, बट इसका जो आंसर था यहाँ पे ऑल ऑफ these था। यहाँ पे एमसीक्यूज का एक ट्रिक बता दूं कि आप सभी की एक जब भी कुछ इस प्रकार के जब क्वेश्चन आते हैं ना, ऑल ऑफ the these वाले अबव वाले क्वेश्चंस, तो यार यहाँ पे मोस्ट ऑफ द केसेस में जो आपका ऑल ऑफ these वाला जो आपका ऑप्शन होता है ना वही ठीक होता है। ऑल ऑफ these याद रखना, ऑल ऑफ these ही आना चाहिए। यहाँ पे एक ऑप्शन एक तरीके का इसके रिलेटेड आता है none of these. None of these वाले क्वेश्चन के जो आपका ऑप्शन होता है वो ठीक नहीं होता है, but all of the above या ऑल ऑफ these का जिस इस प्रकार के जो जितने भी ऑप्शन होते हैं ना, इस प्रकार के ऑप्शन ज़्यादा पॉसिबिलिटी होता है कि आपका यही आंसर हो, ठीक है। तो अगर आपको यार एमसीक्यूज की ट्रिक्स वाली वीडियोस चाहिए तो बताना, पेपर से पहले मैं डाल दूंगा, कल तक डाल दूंगा, छः तारीख तक, ठीक है। एंड यार नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, ये था मैथमेटिक्स से लॉजिकल रीजनिंग से रिलेटेड था क्वेश्चन कि आपका यहाँ पे क्या ये इस प्रकार के कुछ नंबर्स दे रखे थे एंड आपको क्या निकालना था, ऑड नंबर निकालना था। तो इसका देखो यहाँ पे अगर इसको ढंग से पकड़ोगे, लॉजिकल रीजनिंग का क्वेश्चन था तो थोड़ा सा इसमें दिमाग लगाना था। यहाँ पे ये फाइंड द ऑड नंबर, यहाँ से सबका जो था यहाँ पे देखो first digit and last digit को जब मल्टीप्लाई करोगे तो बीच वाला नंबर आना था, ठीक है। तो इसी प्रकार से थ्री थ्री वन का था, three into three, three one three होता है, और फोर एट टू था तो फोर इंटू में टू करेंगे तो एट आना था, बीच वाला नंबर। मैंने क्या किया, फर्स्ट डिजिट और लास्ट डिजिट को अगर मल्टीप्लाई करोगे तो बीच वाला नंबर आना चाहिए था, ठीक है। ऐसी फाइव फाइव वन को अगर करोगे तो फाइव वन जा फाइव होता है, बीच वाला आ गया। यहाँ पे टू सिक्स थ्री था तो टू थ्री जा सिक्स होता है, बीच वाला नंबर ये ठीक था, बट ये वाला आंसर नहीं था। थ्री थ्री जा नाइन होता है, ठीक है, थ्री थ्री जा नाइन होता है, बट यहाँ पे आ, आ गया था एट, तो ये क्या था हमारा ऑड नंबर था, ठीक है। ये क्या था, ऑड नंबर था, मतलब कि इन सबसे हटके था, तो इसलिए ये वाला ऑप्शन आप सभी का सही गया एट थ्री एट थ्री का, जिसका भी इसने ये वाला ऑप्शन लगाया होगा वो ठीक गया होगा, ठीक है। तो ऑप्शन जो सेवन है, ऑप्शन सेवन यार आपसे भी कुछ इस प्रकार के था, ये भी आपका मैथमेटिक्स से रिलेटेड ही है, ये कुछ हाइट एंड डिस्टेंस से रिलेटेड था, ठीक है। यहाँ पे इसका जो फिगर है ये कुछ इस प्रकार का फिगर बनता है। यहाँ पे ये पी पॉइंट एक बंदा खड़ा है, यहाँ से एंगल ऑफ एलिवेशन मतलब कि ऊपर की तरफ एक आपका एंगल बन रहा है जो कि थर्टी डिग्री का था, और बी और ए बी का जो हाइट था वो हंड्रेड मीटर था, ठीक है। ए बी का जो हाइट था वो हंड्रेड मीटर था। तो अकॉर्डिंग टू यार क्वेश्चन यहाँ पे टेन थर्टी लगता है, ठीक है। यहाँ पे क्या था, ये परपेंडिकुलर अपॉन में बेस था, ठीक है, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, परपेंडिकुलर दे रखा था, बेस निकालना था हमें। तो इसी प्रकार से हमने यहाँ पे क्या लगाया, टेन का लगाया, टेन कौन सा लगा था, थर्टी डिग्री का लगा था, लगाया हमने, ठीक है। तो according to question ten degree equal to क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस होता है, टेन का वैल्यू और टेन की वैल्यू टेन थर्टी की वैल्यू होती है वन अपॉन रूट थ्री। तो यहाँ पे इस प्रकार से हमने कैलकुलेशन करा तो अप्रॉक्स यार ये आया यहाँ पे वन सेवेंटी थ्री पॉइंट टू आया। तो इसको अगर हम राउंड ऑफ करेंगे तो फाइव से कम वैल्यू है, तो इसलिए हमने वन सेवेंटी थ्री मीटर आ गया, तो one seventy three metre is the right answer, ठीक है। ये आपका हाइट एंड डिस्टेंस से रिलेटेड था, तो आपका इस प्रकार के जो क्वेश्चन है वो आपके लेटर एंट्री में भी आ सकते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, ये भी मैथमेटिक्स से रिलेटेड था। If a long twenty seven equals to one point four three one then the value of long nine, ठीक है, लॉन्ग सेवन ट्वेंटी सेवन की वैल्यू दे रखी थी, लॉन्ग नाइन की निकाल ली थी हमें, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इस प्रकार से हमने करा कुछ log twenty seven equals to one point four three and log three three into power के थ्री करा तो वन पॉइंट थ्री आ गया, इसको हमने तोड़ दिया, ठीक है, इस प्रकार से। एंड थ्री लॉग थ्री होता है इक्वल्स टू, इसको हमने फिर से इसको बेस अपॉन में अगर इस प्रकार का कुछ होता है तो हमने क्या करते हैं, इस थ्री को यहाँ पे लाल ऊपर ले आते हैं, नीचे ले आते हैं और लॉग थ्री का लॉग थ्री रह जाता है, ठीक है। ये वाला थ्री ऊपर उठा के हम इधर साइड में ले आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे था, आप इसका यहाँ पे था, ये डिवाइड में, ये मल्टीप्लाई में था, इधर जाके वो डिवाइड हो गया, तो यहाँ पे काट पीट के ये लॉग थ्री बचा, लॉग थ्री इक्वल्स टू zero point four seven seven होता है। अब यहाँ पे लॉग नाइन निकालना था तो ये थ्री की वैल्यू हमारे पास निकल गई थी, हम उसको क्या करेंगे, डबल कर देंगे सिंपल, ठीक है। तो आपका कुछ वैल्यू आने वाली थी जीरो पॉइंट नाइन फाइव फोर, ठीक है। तो ये कुछ आपकी वैल्यू थी लॉग नाइन की वैल्यू, ठीक है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन था आप सभी का, is six percent stock yield eight percent the market value of the stock. देखो ये जो क्वेश्चन था ना यार, ये आपका क्या था, ये आपका uh, जो मैथमेटिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन था, स्टॉक मार्केट से रिलेटेड क्वेश्चन नहीं था, या मैथमेटिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन था, इन्वेस्टमेंट का क्वेश्चन था, जो कि मैंने आपके एडुगुरु वाले चैनल पे करवा रखा है। हमारे एक टीचर था, उन्होंने करवा रखा है आपका, अगर जाके देखोगे तो आराम से ये वाला आपका जो टॉपिक है वो मिल जाएगा, ठीक है। इन्वेस्टमेंट आपका ये जो S P and sales price आपका जो होता है, इस प्रकार के जो क्वेश्चन होते हैं वो चैप्टर निपटा रखा है हमने, उस पर जाके देख लेना, ठीक है। ये था कुछ इस प्रकार से था। इनकम आपका रुपीज आठ था, ठीक है। यहाँ पे इन्वेस्टमेंट रुपीज हंड्रेड लग रहा था एंड यार इनकम आपकी सिक्स बच रही थी, ठीक है। इस प्रकार से and investment according to hundred upon में एट इंटू में सिक्स करा हमने, ये स्टॉक प्राइस इस प्रकार से निकाला और तो हमारे पास जो रुपीज आना था वो सेवन पॉइंट सेवेंटी फाइव आई थी रुपीज, ठीक है। ये आपका मैथमेटिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन है, याद रखना, ये आपका स्टॉक मार्केट से रिलेटेड क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। एंड यहाँ पे जो लास्ट क्वेश्चन आपका आ जाता है, देखो दस क्वेश्चन थे मॉक टेस्ट पेपर में, तो दस के दस पूरे सारे क्वेश्चन इसमें आ चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पे था नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, ये भी था सीपी एंड एसपी से रिलेटेड था, मतलब सेल्स प्राइस कॉस्ट प्राइस से रिलेटेड, ठीक है। आपका यहाँ पे था कॉस्ट प्राइस, आपका ये सारी वैल्यू दे रखी थी according to question, the cost price twenty articles is the same as the selling price of the X article, if the profit of twenty five percent then the value of the X is this, this का निकालना था, ठीक है। तो cost price of the twenty article equal to selling price of the X article, ठीक है। इस प्रकार के क्वेश्चंस करवा रखे हैं हमने सेकंड वाले चैनल पे, जाके देख लेना, ठीक है। अगर इसको सॉल्यूशन करोगे तो ट्वेंटी इंटू में CP equal to X into में एसपी था, ये आपका फर्स्ट इक्वेशन बन जाता है। एंड ट्वेंटी फाइव परसेंटेज निकालना था हमें, प्रॉफिट ट्वेंटी फाइव परसेंट का होता है, तो इसके हिसाब से प्रॉफिट निकालता है एसपी माइनस सीपी होता है, और एसपी माइनस अगर परसेंटेज में निकालना है तो ट्वेंटी इंटू में हंड्रेड करने था, इक्वल्स टू में ट्वेंटी फाइव रखते, इक्वल्स टू में ट्वेंटी फाइव कौन सा रखते हैं, ट्वेंटी फाइव यार ये वाला परसेंटेज रख रहे थे हम, ठीक है। तो इस प्रकार से ये था। एंड इसको सोल्यूशन अगर करोगे इस प्रकार से करोगे तो सिक्सटीन आता आपका आंसर, ठीक है। तो इसका आंसर क्या था, सिक्सटीन था, ठीक है। तो यही था आपका क्वेश्चन जो आपका मॉक टेस्ट पेपर में आया था। I hope आपसे कुछ समझ में आ गया होगा। ये वाली जो पीडीएफ की लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जिससे कि आपका लेटर एंट्री प्लस में आपका जो बीए डिजिटल मीडिया वाले बच्चे हैं उन सभी के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। एंड जिसको भी मॉक टेस्ट पेपर का सोल्यूशन आपको चेक करना था अपने डिप्लोमा वाले बच्चे सुबह वाले, उसको वेल एंड गुड वो देख लेना, ठीक है। एंड वीडियो को शेयर कर देना अगर अच्छी लगी तो। तब तक के लिए चलते bye, take care, have a great day. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में शानदार के साथ। Bye bye, take care.